यूँ तो हमारी बॉलिवुड इंडस्ट्री की फिल्मों में देवर और भावी के साथ रिष्टे को बहुत ही अच्छे से परदे पर कलाकारों ने पेश किया है और देवर भावी की फेमस जोडियां बनाई हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि बॉलिवुड काफी स्ट्रॉंग है तो चलिए मिलते हैं उन सभी जोडियों से नमबर वन मीरा राजपूत और एशान खटर शाहित कपूर के सौतेले भाई एशान खटर और मीरा राजपूत दोनों के बीच पे देवर भावी करिश्टा है और दोनों का बॉंड एक दूसरे के साथ बहन की तरह देखते हैं तबी तो ये हमेशा उनके साथ हसी मजाग करते हुए और पूल फोटोस खेचवाते हुए दिखाई देते हैं नमबर टू वरुन धवन और जानवी देसाई वरुन धवन की भावी का नाम जानवी देसाई है जो कि इनके भाई रोहित धवन की जानती हैं नमबर त्री उद्य चोपड़ा और रानी मुखरजी उद्य चोपड़ा और रानी मुखरजी के पीच भी देवर भावी का खुबसूरत रिष्टा है जी हां तबी तो ये दोनों एक दूसरे के साथ हसी मजाग करते हुए नजर आते हैं जहां पर इन दोनों के बीच का स्ट्रॉंग बॉर्ण साफ साफ लोगों को दिखाई देता है जिसे के साथ आपको बता दे कि दोनों एक दूसरे की काफी इज़त भी करते हैं नमबर फूर आदेत रोय कपूर और विद्या बालन दोनों के पीच में देवर भावी वाला प्यारा रिष्टा है जि पिल कपूर और श्रीदेवी भी एक दूसरे के साथ देवर भावी का रिष्टा शेयर करते थे जिनके बीच की केमिस्ट्री आप सभी को इनकी कई सारी सुपरिट फिल्मों में नजर आई होगी ये दोनों एक दूसरे के साथ कितने जादा कमफर्टेबल थे और दोनों एक द प्यार भी करते हैं इसलिए ये कभी कबार उनके साथ प्यारी प्यारी फोटोज में नजर आ जाते हैं नमबर सैवन दिवेश तख्तानी और इशा देवल तख्तानी वाले वोड की खुब्सूरत अभी नेतरी इशा देवल तख्तानी के देवर का नाम दिवेश तख्तानी जन्हें इशा अपने छोटे भाई की तरह मानती हैं और एक बड़ी बहन की तरह उनकी केयर करती हैं इसलिए तो ये उनकी शादी में खुब नाश्टी गाती और हर फंक्षन में आगे रहते हुए दिखाई दी थी जहां पर इन दोनों देवर भावी का प्यारा सा रिष्टा सभी को साफ साफ दिखाई दे रहा था बॉलिवूड के दो मल्टी टैलेंटेड स्टार केटरीना कैफ और सनी कोशल दोनों की बीच में देवर भावी का रिष्टा है और दोने एक दूसरे का साथ बिल्कुल फ्रेंड्स की तरह ही बरताओ करते हैं और हमेशा एक दूसरे की काफी केर भी करते हैं तो दोस्तों आपको इन सभी जोडियों में से कौन सी देवर भावी की जोड़ी पसंद आई आप हमें कमेंट करके बताएं और असी तमाम खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले